प्याज के दामाए को लेकर भारत में महाभारत जारी है। प्याज के बढ़ते दामों पर नियंत्रण करने के उद्देश्य से 7 दिसंबर को भारत सरकार ने प्याज export पर बैन लगा दिया था। इसके बाद प्याज के थोक भाव चालीस रुपये प्रति किलो से गिरकर दस रुपये प्रति किलो तक पहुंच गए हैं। किसानों का कहना है कि सरकार के इस फैसले से उनका नुकसान बढ़ गया है। किसानों का कहना है कि वे पिछले दो साल से बेहद कम दाम में प्याज बेचने को मजबूर हैं। अमूमन प्याज की औसत कीमत इन दो सालों में पंद्रह रुपये किलो तक रही है, जबकि प्याज की लागत प्रति किलो बीस से पच्चीस रुपये के बीच है। वहीं प्याज किसानों का ये भी कहना है कि बेशक प्याज उत्पादन के मामले में भारत ने पिछले कुछ दशकों में बढ़ोतरी दर्ज की गई है, लेकिन प्याज की बर्बादी किसानों के लिए बड़ी चुनौती है। किसान अक्सर कहते हैं कि कम लागत और प्याज की बर्बादी से उनका नुकसान बढ़ जाता है। आइए आज जानते हैं प्याज बर्बादी की कहानी। साथ ही जानेंगे कि प्याज किसानों को प्याज बर्बादी पर कैसे और कितने बार नुकसान होता है। ये जानकारी उन आम उपभोक्ताओं को सोचने के लिए मजबूर कर सकती है जो प्याज के बढ़ते दामों पर हाय तौबा मचाने लगते हैं। तो वहीं सरकारी दाम नियंत्रण के प्रयास से किसानों को नुकसान होता है। प्याज बर्बादी की इस कहानी को समझने से पहले प्याज की प्रकृति को समझना होगा। असल में दुनिया भर में फूड आइटम को उनकी सेल्फ लाइफ के हिसाब से तीन श्रेणियों में रखा जाता है, जिसमें पेरिशेबल, सेमी पेरिशेबल और नॉन पेरिशेबल श्रेणियां शामिल है। पेरिशेबल यानी जल्द खराब होने वाले फूड आइटम है। इस श्रेणी में मांस, दूध यानी डेयरी प्रोडक्ट और सब्जियों का रखा जाता है, जबकि नॉन पेरिशेबल आइटम में अनाज जैसे खाद्य पदार्थों का रखा जाता है, जबकि फलों के साथ प्याज को सेमी पेरिशेबल आइटम की सूची में रखा गया है। इसका मतलब है कि प्याज को बिना विशेष इंतजाम के दो महीनों तक ही स्टोर किया जा सकता है। पोस्ट हार्वेस्टिंग यानी फसल कटाई के बाद प्याज की बर्बादी को लेकर Central Institute of Post Harvest Engineering and Technology ने एक स्टडी कराई थी, जिसमें देश भर के छह कृषि जलवायु क्षेत्रों से एकत्र किए गए आंकड़ों के आधार पर प्याज में नुकसान का अनुमान लगाया गया है। साइफेट का अनुमान है कि गुजरात में कुल फसल का पाँच दशमलव चार नौ फीसदी प्याज पोस्ट हार्वेस्टिंग के बर्बाद होता है, जबकि महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और राजस्थान में कुल उत्पादित प्याज का बारह दशमलव सात दो फीसदी प्याज पोस्ट हार्वेस्टिंग के बाद खराब हो जाता है। वहीं भारतीय रिजर्व बैंक के कॉलेज ऑफ agriculture बैंकिंग की 2018 में प्रकाशित एक रिपोर्ट कहती है कि भारत में कुल उत्पादित प्याज का लगभग 60 से पैंसठ फीसदी प्याज घरेलू स्तर पर खप जाता है, तो वहीं 15 से 20 फीसदी export होता है, जबकि बाकी बचा हुआ 20 से 25 फीसदी प्याज फसल कटाई के बाद नमी, अंकुरण की वजह से बर्बाद हो जाती है।
रबी सीजन वाली प्याज को विशेष इंतजाम के साथ तीन से पाँच महीने तक स्टॉक किया जा सकता है, जबकि खरीफ सीजन वाली प्याज को स्टॉक करना बेहद ही ज़रूरी है। स्टॉक में सूखने से प्याज बर्बादी पर भारतीय रिजर्व बैंक के कॉलेज ऑफ agriculture बैंकिंग की 2018 में प्रकाशित एक रिपोर्ट कहती है कि भंडारण यानी स्टॉक की अवधि में प्याज का वजन 20 से 25 फीसदी तक कम हो सकता है। वहीं ये रिपोर्ट ये भी कहती है कि नासिक में ज़्यादातर किसान प्याज की फसल काटने के बाद प्याज सीधे बाजार में लाते हैं, क्योंकि उनके पास प्याज स्टोर करने की सुविधा नहीं है। ऐसे में जब प्याज export बंद हो और घरेलू बाजार में प्याज के दाम लागत से नीचे चल रहे हो और पोस्ट हार्वेस्टिंग खराब प्याज होती हो तो प्याज की खेती करने वाले किसानों के नुकसान और पीड़ा को समझने की आवश्यकता दिखाई पड़ती है। Bureau report, Market Times TV.